कोई स्टूडेंट पढ़ रहा है, उसके माइंड में ये चल रहा होता है, कल स्कूल है, मुझे जाना है, ट्यूशन की पढ़ाई हो गया नहीं, शाम का क्या नाश्ता करना है, ये कौन सा आवाज़ आ रहा है पास में, ये कौन बातें कर रहा है, उसके माइंड में ये सब चल रहा होता है। आप जब भी कोई चीज़ याद करने के लिए पढ़ो ना तो उस चीज़ को लेकर आपको इमेजिन कर लेना है। जैसे कि suppose in a small house in Solan district of Himachal Pradesh lived an old woman name Kaveri. जैसे मैंने ये पढ़ा, मुझको ये इमेजिन कर लेना है कि हिमाचल प्रदेश में एक डिस्ट्रिक्ट था जहाँ की एक कावेरी नाम की महिला रहती थी। ऐसा कुछ अगर आप इमेजिन करके पढ़ोगे, अगर बात ना विश्वास हो तो आप कोई भी बुक लेकर एक लाइन पढ़ो, आपकी वो आवाज़ आपके कान तक पहुंचनी चाहिए और आपको ये माइंड में ये रिएक्ट होना चाहिए कि ये ये हो रहा है, मतलब आप इमेजिन कर रहे हो ये चीज़ को। अगर आपका माइंड डिस्ट्रैक्ट रहेगा, डाइवर्ट रहेगा, तो आप ये चीज़ सिर्फ पढ़ रहे हो, आपको याद नहीं हो रहा है। आपको अगर विश्वास ना हो, आज ही आप ट्राई करके देखना, दो लाइन पढ़ो और सोचो कि मैं सिर्फ यही पढ़ रहा हूँ कि मेरे माइंड में और भी कुछ चल रहा है। इसलिए स्वामी विवेकानंद जी का कहना है, बहुत अच्छी बात है कि आपकी कोई भी काम में सिर्फ पढ़ाई नहीं, एकाग्रता जितनी ज़्यादा होगी समय उतना कम लगेगा और याद भी आपको उतनी दिन तक रहेगी, उतने महीने साल तक रहेगी या फिर ज़िंदगी भर रहेगी। ये ट्रिक आजमा कर देखना।